हेलो, नमस्कार विद्यार्थी मित्रो, वेद डिजिटल एज्यूकेशन मा आपनू हर्दिक स्वागत छे, आजे आपने धोरण छो विशय हिंदी मा प्रत्थम सत्त्रांत परिक्सा बेहजार चोविश नू सो टका टाइपिंग साथे नू सम्पूर्ण पेपर नू सोलुशन आपने जोवाना छिए, तो खास विद्यार्थी मित्रो चैनल मा नवा होई तो चैनल सब्सक्राइब करो, बाजुम वाला बैल ऐकन प्रेस करो, जेती तमने धोरण छना, तमाम विशय ना वीडियो नी नूटिपिकेशन सरडता थी प्राप्त थे शके, वीडियो लाइक कर अने हाँ, तमार मित्रो दोस्तों ने शेर करो, गणा बजा विद्यार्थी मित्रो वाली मित्रो नी कमेंट आवे छे, कि सर धोरण छना, प्रतम परिक्षा माटे उपियोगी, आईएमपी, पेपर शेट प्लीज होई, तो सर आपो ने, तो मित्रो आप पेपर शेट त्यार करेलो छे, तमार माटे, तमने मली जशे, क्या थी मरसे आपने आगळ जोई है, तोरण छो विशे हिंदी प्रतम सत्तरान परिक्षा कुल गुण एशी, तो विद्यार्थी मित्रो नी कमेंट आवे छे, कि सर अमारे AC माथी AC गुण मेडवा छे, अत्वा तो सर अमारे पंच आपने माक्स नत्या होता, तो चालो जोई है, प्रश्ण एक निम्ना लिखित पंग्तियों के भावार्त अपने सब्दों में लिखिए सिर्फ दो ही, तो ना दस माक्स छे, तो दस माक्स आराम थी मली शके वाचे, जो, एक जगत, एक लोग, सबका है, एक मान, एक चंद्र एक सुर्य, एक भूमी, आसमान, एक तेज, एक हवा, एक ही पानी, जीवन है सुख दुख की एक कहानी, आने तमारे समझा वानुचे के भई, यह संसार एक मानव लोग है, इस दुनिया में रहने वाले सभी लोग एक जैसे संमान के हकदार है, रात में एक ही चंद्रमा सार संसार को प्रकाशित करता है, हम सब एक ही धरती और एक ही आसमान के नीचे रहते हैं, हमें मिलने वाला प्रकास हवा और पानी, एक ही है, हम सब के जीवन में सुख दुख भी एक जैसे है, विजु हर्च भरे गाये हम राग सुहाने, समता और ममता के गित तराने, गरगर मे गुंज रहा निश्च दिन यह मदूर गान एक जगत एक लोग सब का एक मान हम आनंदित होकर सुन्दर राग छेड़े हम समानता और पारसपरिक प्रेम के गीत गाए रात दिन घर घर में यही गीत गुंजे कि हम सब एक जगत एक लोग के निवाशी है तो विद्यार्थी मि वाली मित्रों नी पन कमेंट आवे छे के सर अमारा बालक ने सारी टकावरी प्राप्त करवी छे सारा मांक्स प्राप्त करवा छे तो प्लीज एमना माटे उप्योगी जे पेपर शेट छे अथ्वा तो तमें जे कतियार करेला असाइन्मेंट छे सोल्यूशन साथे ना पेपर शेट अन्य वीडियो ने बद्धू तमने वेड डिजिक्टाल एज्यूकेशन नामनी आप्लीकेशन जे गूगल प्लाइश्टोर के जहांते तमें गेम डाउनलोर करी सक्षो तो त्या मित्रों लाखो विध्यार्थी मित्रों आप्लीकेशन नों यूज करे छे जे ज़से तो गेम डाउनलोर करो छो त्या जे नैं अप्लीकेशन डाउनलोर करो ओपं करशो अटला पेज खुले मा तमार मोबाल नंबर मा को साइड ओ टी प करो जे विशे मां तकलिफ होई जे पाठ मां तकलिफ होई ये विशे के पाठना तमिशू जोई शक्षो वीडियो जोई शक्षो वरबर टुकमा तमने इथी बद्धूज मड़ी जर्शे क्लियर चालो अगरवद ये अथ्वा त्रिजू दिपक को देखो कैसे यह हर्दम जलता रहता है अपना अंतर जला जला कर रोशन जक्को करता है दिपक को देखो वह हर्दम कैसे जलता रहता है वह अपना रदय जलाता है लेकिन दुनिया को उजाला देता है चलो प्रश्ण के उत्तर लिखे सिर्फ दो हमारा जीवन क्या है तो हमारा जीवन सुद्ध की एक कहानी है हम हिलमिल के क्या लहराए तो हम हिलमिल कर विश्व सांते का जंडा लहराए हमारा कर्म क्या है तो विश्वक के सभी राष्ट्रों में एक्ता बनाये रखना हमारा कर्म है प्रश्ण बे और सही वाक्यांस चुनकर वाक्य फिर से लिखिए सिकारी को पस्तावा हुआ क्योंकि उसने एक निर्दोस प्राने को कष्ट पहुँचाया था उड़ते उड़ते कववा एक जोपड़ी के पांस पहुँचा प्रश्णों के उत्तर संक्सित में लखे किन ही दो आपने किन-किन पशों को देखा है तो मैंने इन पशों को देखा है गाय, बैल, भैंस, बकरी, गोड़ा, हाथी, कुता, बंदर, बिल्ली, उट और गधा क्या देखकर सिकारी का दिल भर आया, तो हिर्नी की आखों में आसु देखकर सिकारी का दिल भर आया प्रश्नों के उत्तर लिखे दो सिकारी ने हिरनी के साथ केसा व्यवहर किया क्यों सिकारी ने हिरनी के साथ दयापुर्ण व्यवहर किया क्योंकि उसकी दसा देखकर सिकारी को दुख हुआ था शिकारी हिरनी के पास क्यों गया तो शिकारी ने हिरनी पर गोली चलाई थी वह यह जनना चाता था कि उसकी गोली हिरनी को कहां लगी और अब वह किस दश्या में है या जानने के लिए वह हिरनी के पास गया कोउये ने अपनी प्यास केसे बुजाई तो कौउया घड़े में एक-एक कंकर डारने लगा कंकडो के कारण निचे का पानी घड़े के मुँआ तक आ गया इस युक्ती से कोउये घड़े का पानी पिकर अपनी प्यास बुजाई प्रश्णतर निम्ना लिखित मोहावरो का अर्थ देखकर वाक्य में प्रयोग करके लिखिये सिर्फ तिन अंसुनी करना ध्यान न देना मा की बात अंसुनी करके तुमने अच्छा नहीं किया सर्म से पानी पानी होना बहुत लज्जित होना चोरी पकड़ी जाने पर नौकर सर्म से पानी पानी हो गया आखों का तारा होना बहुत प्यारा होना राकिश अपनी मा की आखों का तारा है थिरकने लगना खुसी से नाचना संगित सुनते सुनते लोग थिरकने लगे पिट थप थपाना साबा सी देना मुझे प्रतियोगी तामे इनाम मिलने पर पिता जी ने मेरी पिट थप थपाई दिये गए चितर के आधार पर आट से दस वाक्य लिखिये बरबर तो एक दिन राजा अपनी राणी के साथ रत पर सवार होकर राज्य का भ्रमन कर रहे थे तो देखा ही चापने रत ही या वे राजधानी से बहुत दूर निकल गए उन्होंने देखा कि एक खेत में किशान हल जोत रहा है मगर उसके हल में एक ही बेल है दूसरे बेल के स्थान पर उसकी स्त्री हल खींच रही है राजा बोज ने रत रोका और किसान के पास जाकर कहा भले आदमी तू ये क्या अत्याचार कर रहे हो भला कहीं स्त्री को भी हल में जोता जाता है मेरा एक बेल मर गया है दूसरा बेल खरिदने के लिए मेरे पास धन नहीं है अगर खेद न जोता तो मैं खाऊंगा क्या कहकर किसार पुन्व अपने कारी में लग गया उससे क्या पता था कि उससे बात करने वाला कौन है राजा ने कहा अरे भाई जरा सुनो तो जो करना है मेरे साथ चलते चलते कहो मेरा काम क्यों रोकते हो प्रश्ण पांच अंको को सब्दों में लिखे सिर्फ छे 53, 68, 87, 86, 89, 92 और 94 प्रश्ण च्छ दिये गए परिछेत का मात्रु भाष्या में हनुआद कीजिए तमने आप पेरेगराफ हाई पोश है बरबर एनों मात्रु भाष्या में तमारे रुपांतर करवानुँछे तो एक दिवस राजा पोतानी राणी नी साथे रत्मा बेशी ने राज्ये मां फरी रहिया हता ते वो राजदानी थी खुबच दूर निकड़ी गया तिमने जोयू के एक खेतर मा एक खेडुत हड चलावी रहियो हतो परन्तु तेना हड मा एकज बढ़त चे बिजी बढ़त नी जग्ये तेनी पत्नी हड खेंची रही छे पोज राजा ये रत रोक्योंने खेडुतनी पासे जहीने कई भला मानग से तो आ क्यों अत्याचार करी रही हो छे अरे क्या इस त्री ने शोड़मा जोत्रा ती ये शे चालो प्रश्ण साथ नीमनल लिखेत सब्दों का वचन परिवलतन करके उसका वाक्य में प्रयोक लिखे सिर्फ पाँच लड़का लड़के पाट साला के सभी लड़के प्रात्ना में नियमित है किताब तो किताबे आंख तो आंखे पोधा पोधे पंखा पंखे पैंसिल पता पतीğा गिंती को सब्दों में से अंकों में लेखे जा चलो पबाएlaus छो जोड मिला ये उनहतर उनहतर तीहतर प्र और टीरासी और उनौनशट है। निम्ला लखित वाक्यों में उच्छी स्थान पर विराम चिनह लगा कर वाक्य फिल से लिखे तो जो वाह उद्गार छे कितनी अच्छी किताब ये पूर्ण विराम मेरी पुस्तक का नाम रामायन है आमपन करी शकाई इनोटेट को मामा रामू क्या खा रहा है प्रश्ना जहां की भूमी उपजाओ है महक सुगन पहली बारेस आने पर धर्ति से सुगन्द आती है हर्दम हमेशा दिपक हर्दम केसे जलता है अंतर रिदे सबके रिदे में भगवान विराज तेह रोशन प्रकाशित सुरज की किर्णो जग को प्रकाशित करती है चलो निम्ना तो वीडियो पोस्ट कर यहने तमें लखी सक्सो अथ्वा तेनी पीडिएफ उपन तमने में कि दूशी मड़ी जशे क्या थी आया थी पैड कोर्स माती मड़ी जशे मेरा प्रिय पक्षी तो तोता महर तमने जे मजावी पूछे तो नहीतर तोता पूची उजे तावड़ तोता विशे लखवानू छे और 15 आगस्त ब्रबर स्वात्तंत्र दीन जे पूछे ते बेम एक जवाब आउशे तो आरिते विद्यारती मित्रों आपड़े सरस्मजानू संपून सोल्यूशन जोयू और आविटते तमें व्यवस्ति लखो अरले एंसी माती एंसी गुण श शुक्ता मणावो अल्टे बेस्ट अन्य हा तमने वीडियो के वह लाग जो चोक कसती तमें विद्याती मित्रों कमेंट कर जो चैनल मा नवा चैनल सब्सक्राइब करी वीडियो लाइक करी तमार मित्रों देश्तों सेर करी बाज्वान बेल एकन प्रेस कर जो झेति हमें वीडियो चे तमारा सब्दी सरवताती ओंचाडी शक्किये तो यह शुदी राखिये अस्तो जय जय भानद